पीपल हाय, बहुत बहुत स्वागत आप सबका। Welcome everyone, this is your SSC stenographer 2023 की VACANCY और इसके बारे में पूरी जानकारी कि STENOGRAPHER kya hai, कैसे होता है, क्या exam pattern होता है, किसके लिए ये VACANCY है, एवरी सिंगल थिंग। और ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी होती है, ये बताएंगे कैसे। देखिए, तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं एक एक चीज के बारे में डिटेल से बात करेंगे। आपने थंबनेल में देख लिया है, इसमें हम सारा ELIGIBILITY क्या होती है, एज क्या होता है, इन सारी चीजों के बारे में हम इसमें बात करेंगे। और ये जो VACANCY, जो गोल्डन एग्जाम है, इसका नाम होता है SSC STENOGRAPHER। मैं क्यों गोल्डन कह रहा हूं इसका अभी आप समझोगे क्यों हम इसको बार बार कह रहे हैं गोल्डन VACANCY, गोल्डन एग्जाम। उसका एक कारण है। हर VACANCY गोल्डन VACANCY नहीं होती, इसका एक खास कारण है। आप सोचिए, आपने ट्वेल्थ पास किया और ट्वेल्थ पास करते ही आपको एक ऐसी ऐसी जॉब मिल गई जिसमें फोर्टी थाउजेंड रुपीज से लेकर के सिक्सटी थाउजेंड रुपीज तक की SALARY होती है। Then जाहिर सी बात है आप इसे गोल्डन बोलेंगे, राइट। चालीस हजार रुपए से लेकर के साठ हजार रुपए तक की <clears throat> जो VACANCY है, ये इसको आप गोल्डन ही बोलेंगे ना? जी हाँ। और इसकी सिर्फ बारहवीं पास करते ही, यानी जैसे इधर आपने ट्वेल्थ पास किया और इधर आप इस पर्टिकुलर एग्जाम के लिए आप एलिजिबल हो जाते हैं। आइए एक एक चीज की डिटेल में चर्चा करते हैं और सब जानते हैं कि इसमें क्या होता है, कैसे होता है, एक एक चीज के बारे में जानते हैं। ठीक, आइए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले हमारी बात करती है कि यार इस, इस एग्जाम के लिए कौन लोग एलिजिबल होते हैं। अगर आपने बारहवीं कक्षा का एग्जाम दे दिया है और आपका बारहवीं का रिजल्ट आ चुका है और आप सब में पास हैं, तो आप इस एग्जाम के लिए एलिजिबल हैं। यानी कि अगर हम यहां क्वालिफिकेशन की बात करें तो ये क्वालिफिकेशन जो है, ये ट्वेल्थ पास ये क्वालिफिकेशन आ जाती है। ठीक, तो अब आप समझे जितने भी लर्नर्स ऐसे हैं जो ग्रेजुएशन में हैं और सोचो मतलब ग्रेजुएशन में है या आपने ग्रेजुएशन नहीं भी करी, आपने बारहवीं पास किया है, आपके हाथ में ये ऑप्शन है कि साहब आप चालीस हजार से लेकर के साठ हजार की नौकरी आपको इसी समय मिल सकती है, that to central government की सरकारी नौकरी, वो भी केंद्र सरकार की। सबसे बड़ी बात ये। फिर हम बात करते हैं, देखिए क्वालिफिकेशंस की देख लिया हमने, अब हम एज की बात करते हैं। देखिए इस एग्जाम में ना दो प्रकार की पोस्ट होती हैं। जो STENOGRAPHER एग्जाम है इसमें दो प्रकार की पोस्ट होती है। एक को कहते हैं ग्रेड सी पोस्ट, एक को कहते हैं ग्रेड डी। ध्यान से सुनिएगा, दो प्रकार की पोस्ट होती है, एक को हम कहते हैं ग्रेड सी और एक को हम कहते हैं ग्रेड डी। अब देखिए यहां पर भी अगर आप देख रहे होंगे मैंने दो प्रकार की सैलरीज लिखी थी, तो एक्चुअल में ये दो प्रकार की सैलरीज इन्हीं जॉब की होती हैं, जो ग्रेड सी होती है और जो ग्रेड डी होती है। तो अगर मैं बात करूंगा आपसे ग्रेड सी की, ग्रेड सी ज्यादा अच्छी जॉब होती है, इसमें आपको SALARY जो होती है ये काफी अच्छी मिलती है, साठ हजार तक मिलती है ये ग्रेड सी, और लेकिन इसकी <coughs> VACANCY इसकी कम होती है।
तो ग्रेड सी की जो जॉब है, यहाँ आपको SALARY, यहाँ जो आप देख रहे हो ना, ज्यादा अच्छी जो होती है ये वाली होती है, तो साठ हजार जो SALARY मिलती है ये आपको ग्रेड सी में मिलती है। चालीस हजार जो SALARY मिलती है वो आपको ग्रेड डी में मिलती है। तो अब देखो उसी प्रकार से यहां पर सिलेक्शन का भी क्राइटेरिया इसी प्रकार से रहता है। जो आपका ग्रेड सी वाला है तो यहां पर एज आपकी क्या हो जाती है, क्योंकि ज्यादा SALARY आपकी है तो अच्छी बात यह है कि एज भी ज्यादा होती है। ग्रेड सी में आपकी देखिए स्टार्टिंग आयु दोनों की ही 18 वर्ष है और ये 18 से 30 वर्ष की होती है। यहां पर जो ग्रेड डी है ये 18 से 27 वर्ष की आयु के लिए होता है। यानी अगर आपने 18 इयर्स कंप्लीट कर लिया है तो अगर आप 27 तक की हो, 18 से 27 तो दोनों के लिए ELIGIBILITY है। लेकिन उनका क्या जो 27 साल से भी ज्यादा जिनकी उम्र हो चुकी है उनका क्या, तो 27 इयर्स से <clears throat> ज्यादा वालों के लिए यहां पर क्या आता है, ग्रेड सी आता है। यह बात आपको समझ आ गई है। हमने देख लिया कि साहब क्वालिफिकेशन क्या होती है, ट्वेल्थ पास होती है SSC stenographer exam के लिए। बारहवीं पास करके हमारे पास क्या सैलरीज आती हैं, ग्रेड सी में साठ हजार आती है, ग्रेड डी में चालीस हजार के लगभग SALARY हमको मिलती है। एज क्या होती है, ग्रेड सी के लिए 18 से 23 और ग्रेड डी के लिए 18 से 27। अब बात करते हैं कि क्या इसमें कुछ और भी चीजें होती हैं, क्या इसकी ELIGIBILITY के लिए हमें कोई पेपर क्लियर करने पड़ते हैं? जी हां, इसकी ELIGIBILITY के लिए आपको दो प्रकार के पेपर क्लियर करने पड़ते हैं। आइए सब बताते हैं। अभी स्किल टेस्ट को ऐसे ही छोड़ते हैं, अभी हम इसके ऊपर भी आएंगे। देखिए सबसे पहले कि इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है, सर जानने देखने में तो बहुत अच्छा लग रहा है, ये एक बहुत अच्छी सी जॉब लग रही है, बहुत अच्छी सी नौकरी लग रही है देखने में, तो क्या इसका सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में थोड़ा सा लाइट डालेंगे आप? जी हाँ, देखिए यहां पर सबसे पहले हम एक टीयर वन एग्जाम होता है, ये इकलौता रिटन पेपर होता है। यहां पर ये इकलौता रिटन पेपर होता है जिसमें कि आपके तीन सब्जेक्ट्स आते हैं। वो कौन-कौन से तीन सब्जेक्ट आते हैं, आइए जरा इनके ऊपर भी नजर मार लेते हैं। आइएगा, सबसे पहले हम इसमें देखेंगे यहां पर तीन सेक्शन आते हैं। जनरल अवेयरनेस, जिसको कोई आप जीके बोलते हो, जनरल अवेयरनेस, जनरल अवेयरनेस एक सब्जेक्ट हो गया। अभी हम एक एक सब्जेक्ट पे भी चलेंगे, एक एक SYLLABUS पे भी चलेंगे। जनरल अवेयरनेस आता है, फिर इसके बाद में यहां पर रीजनिंग आता है, जनरल इंटेलिजेंस जिसको बोलते हैं, रीजनिंग जो हो गया, रीजनिंग आता है, और इसके बाद यहां पर आता है इंग्लिश। बस, इसका मतलब क्या यहां मैथ्स नहीं होता? जी हां, यहां मैथ्स इस पेपर में नहीं पूछा जाता है। तो अगेन उन लोगों के लिए फिर ये बहुत अच्छा पेपर होता है जिनको मैथ्स से कोई भी मतलब होता है ना दुश्मनी है, नहीं समझ आती, छत्तीस का आंकड़ा रहता है मैथ्स से, तो जिन भी लोगों को मैथ्स <clears throat> नहीं आती या मैथ्स से उनका वास्ता नहीं है, आपके लिए अगेन एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी फिर से हुई। मैंने बोला ना गोल्डन, ये गोल्डन एक VACANCY होती है, क्योंकि आप ये समझिए गोल्डन VACANCY इस वास्ते क्योंकि यहां पर जो आपका एग्जाम होता है, पहली चीज तो बारहवीं पास, बारहवीं पास के लिए ELIGIBILITY है, दूसरा मैथ्स इसमें आती ही नहीं, ना अरिथमेटिक ना एडवांस, किसी प्रकार की मैथ्स यहां पर नहीं आती है।
फिर देखिए आप ये टीयर वन आप क्लियर करते हो, ये 200 नंबर का एक पेपर होता है। अभी हम समझेंगे इसकी तैयारी कैसे करेंगे, हम सारी बातें समझेंगे। फिर आते हो आप स्किल टेस्ट के ऊपर। अच्छा, क्योंकि ये एक स्टेनोग्राफर का एग्जाम है, स्टेनोग्राफर को पहले पोस्ट समझो क्या होता है, इसके बारे में समझो ये करता क्या है। स्टेनोग्राफर ऐसा होता है जैसे आपने देखा है कभी जी ट्वेंटी मीट हुई थी भारत में, राइट। अब जी ट्वेंटी मीट में क्या होता है, भारत के मान लीजिए प्रधानमंत्री बैठे हुए हैं और इधर मान लीजिए कोई और किसी और देश के प्रधानमंत्री बैठे हुए हैं या प्रेसिडेंट बैठे हुए हैं, मान लीजिए जो बाइडेन साहब बैठे हुए हैं। तो जो भी चीजें भारत के प्रधानमंत्री बोल रहे हैं ना, एक आदमी उनको कट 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 बहुत तेजी से <clears throat> लिखता चला जा रहा है, लिखता चला जा रहा है, बहुत तेजी से लिख रहा है। तो स्टेनोग्राफर का काम क्या होता है, उसको शॉर्ट हैंड आती है। शॉर्ट हैंड एक प्रकार की लैंग्वेज होती है, शॉर्ट हैंड बोली नहीं जाती है, लिखी जाती है, जिसमें आप बहुत बड़े बड़े सेंटेंसेस को आप छोटे से इंस्ट्रूमेंट, छोटे से आप स्ट्रोक ऑफ पेन से लिख लोगे। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे मान लीजिए मेरा नाम अमन श्रीवास्तव है, मैं सिर्फ एक एग्जाम्पल दे रहा हूं, मुझे शॉर्ट हैंड नहीं आती तो इसलिए मैं सिर्फ एक एग्जाम्पल दे रहा हूं। अगर मैं अंग्रेजी में अमन श्रीवास्तव लिखूंगा ना तो मुझे M A N S R I V A S T A V A, मुझे ये लिखना पड़ेगा, इतना बड़ा नाम मुझे अमन श्रीवास्तव के लिए लिखना पड़ेगा। लेकिन अगर मुझे शॉर्ट हैंड आती है, शॉर्ट हैंड आने वालों मजाक मत उड़ाना मेरा, मुझे शॉर्ट हैंड नहीं आती है, मैं आपको बता देता हूं शॉर्ट हैंड क्या होती है। हालांकि एक आयरनी है, मैं आपको बताऊं, मैं जिस घर को, घर से बिलोंग करता हूं तो हमारे जो फादर साहब हैं, हमारे जो ग्रैंडफादर हैं, उन्होंने 40 साल शॉर्ट हैंड सिखाई है। मेरे फादर ने 20 साल शॉर्ट हैंड सिखाई है। मेरे फादर का जो करियर है वो शुरुआत हुआ था एज एन स्टेनोग्राफर, शुरुआत हुई थी उनकी, मेरे फादर की, लेकिन ये <laughs> उनकी संतान है जिसको स्टेनोग्राफी नहीं आती, क्योंकि मेरी साइड नहीं रही वो। हमारे कॉलेज चला करता था, नेशनल कमर्शियल कॉलेज, और आज से ये बात है एटीज़ नाइन्टीज़ की। उस समय दो दो हजार लोग उस समय आकर के शॉर्ट हैंड बैठ करके बड़े से हॉल में चलता था, लोग शॉर्ट हैंड सीखते थे, दो दो हजार लोग एट अ टाइम। साइकिलें रहती थी, बहुत दूर दूर तक की साइकिलें रहती थी, क्योंकि उस समय सारे सरकारी एग्जाम में ना शॉर्ट हैंड आया करती थी, मैंडेटरी होती थी उस समय। तो ये था। तो खैर, तो अभी देखिए अमन श्रीवास्तव अगर नॉर्मल अंग्रेजी में लिखूंगा तो ऐसे है, अगर इसी को शॉर्ट हैंड में लिखूंगा तो कुछ ऐसा आएगा। ये हो गया, हो गया, बस ये अमन श्रीवास्तव हो गया। और दो <clears throat> ये एक सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है, ये इस तरीके से, इसमें डिपेंड करता है आपने लाइन तिरछी बनाई है इसका मतलब कुछ होता है, सीधे बनाई है इसका मतलब कुछ होता है, ऐसे तिरछी बनाई है इसका मतलब कुछ और होता है, ऐसे आपने करा हुआ है तो इसका मतलब कुछ और है, इसके नीचे ऐसा बिंदी रख दी है तो इसका मतलब कुछ और होता है। तो ये होता है। तो यहां पर जो भी चीजें होती है ना, बहुत आप बहुत बड़ी चीजें बहुत छोटे में लिख लेते हो, इसीलिए इसको शॉर्ट हैंड बोलते हैं। तो ये स्किल टेस्ट और कुछ नहीं, आपको शॉर्ट हैंड आनी चाहिए। जैसा कि हमने आपको बताया कि हम जिस फैमिली से आते हैं उस फैमिली में शॉर्ट हैंड सिखाई जाती थी, ये एक ट्रेडिशन है। जैसे होता है ना, कोई हलवाइयों के परिवार का होता है तो उनके पिताजी और दादाजी की हलवाई की दुकान होती है तो उन्हें मिठाई पता होती है कैसे बननी, बनानी भले ना आती हो। तो हमारे वहाँ जो कोर्सेज होते थे ना स्टेनोग्राफी के, वो छः महीने के होते थे, तीन महीने, छः महीने, और फिर रिफ्रेशर कोर्सेज हुआ करते थे एक महीने के। उस समय मुझे याद है मैं बहुत छोटा था, लगभग रहा होऊंगा पाँच साल सात साल का। तो मुझे याद है मेरे फादर जो है वो टाइप मशीन सही कर रहे हुआ करते थे, जो पूरे दिन भर में स्टूडेंट्स है टाइप कर करके कर करके उसके की स्ट्रोक टूट जाते हैं, तो रात में मोमबत्ती से उसको सही कर रहे हुआ करते थे। तो ये मेरी याद है जब मैं पाँच सात साल का था, बहुत छोटा था, आज से लगभग बाईस पच्चीस साल पहले। खैर, तो अभी देखिए क्या होता है, तो इसको स्किल टेस्ट बोलते हैं। तो इसमें टेस्ट में क्या लिया जाता है ये समझो। देखो टीयर वन तो आपका पूरी तरीके से आपको होता है, आपका मतलब टीयर वन तो पूरी तरीके से होता है जिसमें आपका जीएस आ गया, जिसमें आपका आ गया रीजनिंग आ गया, जिसमें आपका इंग्लिश आ गया। फिर स्किल टेस्ट में क्या होता है, आइए इसके बारे में जानकारी लेते हैं थोड़ी सी। आ जाओ पीछे यहां पर आते हैं। स्किल टेस्ट में आपको एक डिक्टेशन दिया जाएगा। डिक्टेशन आपको 10 मिनट के लिए दिया जाएगा। दोनों पोस्ट हो गई, ग्रेड सी, मैं यहां पर लिखता हूं इसको ग्रेड सी और ग्रेड डी, ग्रेड सी और ग्रेड डी। ग्रेड सी और ग्रेड डी में क्या होगा, आपको 10, दोनों के ही लिए आपको 10 मिनट का डिक्टेशन दिया जाएगा। और ग्रेड सी के लिए स्पीड होती है 100 वर्ड्स पर मिनट, मतलब आपको इतनी रफ्तार पे 100 वर्ड्स पर मिनट में आपको डिक्टेशन दिया जाएगा। और ग्रेड डी के लिए 80 शब्द प्रति मिनट का आपको डिक्टेशन दिया जाएगा, 80 वर्ड्स पर मिनट का आपको डिक्टेशन दिया जाएगा। अब इसके बाद आपको इस रफ्तार से उसको अपनी शॉर्ट हैंड कॉपी में आपको जल्दी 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 लिखना होता है। इसके बाद आपने जो लिखा है उसको आपको कंप्यूटर पे टाइप करना होता है एक निश्चित अंतराल में, निश्चित टाइम फ्रेम में आपको कंप्यूटर के ऊपर टाइप करना होता है। तो इसका मतलब आपको शॉर्ट हैंड भी आनी चाहिए, क्योंकि 10 मिनट में आपको एक डिक्टेशन दिया जाएगा। ग्रेड सी वालों के लिए उसकी जो रफ्तार होगी एक मिनट में 100 शब्द, तो 10 मिनट में 1000 शब्द, 1000 शब्द वो लिखेंगे, तो उनकी स्पीड जो होनी चाहिए वो ये होनी चाहिए। ये आप जब स्टेनोग्राफी सीखते हो ना, तो यहां पर आपको सर्टिफिकेट दिया जाता है कि आपकी स्टेनोग्राफी की स्पीड इतनी है। इंग्लिश की स्पीड हमेशा ज्यादा होती है, हिंदी की थोड़ी कम होती है, ठीक है। इसी प्रकार से ग्रेड डी, SALARY कम तो रफ्तार कम, रफ्तार ज्यादा, देखो हम रफ्तार ज्यादा देंगे तो हम SALARY भी ज्यादा लेंगे भाई। अगर हमसे ज्यादा स्किल की उम्मीद करोगे, हम ज्यादा काबिल हैं तो हम ज्यादा तनख्वाह भी लेंगे, हम साठ हजार रुपए लेंगे, फिर सीधा सा मामला रहता है भाई इसमें। अच्छा, तो ये होता है। अब जब आपने अपने पेपर पे पूरा शॉर्ट हैंड में आपने पूरा डिक्टेशन लिख लिया, फिर आपको समय दिया जाता है। <coughs> सॉरी, मिर्चे का छौंका लगा दिया यार क्लास लेने से पहले, बताओ ये कोई बात होती है, है? क्लास लेने के पहले मिर्चे का छौंका लगा दिया। अब पूरे घर में इस समय मिर्चे की छौंक घूम रही है <coughs> और हम क्लास लेते देते खांस रहे हैं। अच्छा, अब सुनो, हम आपको सारी चीजें बताएंगे, कहां आपको सीखने से लेके सारी चीजें हम आपको बताएंगे, एवरी सिंगल थिंग आपको सब बताऊंगा, ठीक है। और ये बड़ी अच्छी होती है, इजी होती है, सीखी भी जा सकती है, सब कुछ होता है। आसान है अगर समय है, और अगर समय कम है तो आसान बिल्कुल नहीं है, समझिएगा। शॉर्ट हैंड को लेकर हम सारी बात आपको बताते हैं। तो ये हो गया। फिर इसके बाद जो आपने डिक्टेशन नोट करा हुआ है ना, आपने उस डिक्टेशन को आपको कंप्यूटर पे टाइप करना होता है। अलग अलग समय मिलता है। इंग्लिश वालों को लगभग 55 मिनट का समय मिलता है, हिंदी वालों को हिंदी वालों इंग्लिश वालों को 40 मिनट का समय मिलता है और हिंदी वालों को 55 मिनट का समय मिलता है। तो ऐसे करके अलग अलग समय होते हैं, ऐसे ही होते हैं, 40 55 ऐसे करके समय होते हैं। तो उतनी देर में आपको जो भी आपने टाइप किया है वो आपको फिर आपको अपने सिस्टम के ऊपर उसको इंग्लिश में लिखना होता है। ये होता है स्किल टेस्ट, समझ गए।
क्या सभी को स्किल टेस्ट में क्लैरिटी है, कोई डाउट तो नहीं है? तो स्किल टेस्ट के लिए आपको एक लैंग्वेज होती है स्टेनोग्राफी, वो आनी चाहिए, उसी का ही टेस्ट ही होता है। तो क्या बोलते हैं इसको? स्टेनोग्राफी। ये जो लिखते हैं ना, इसको बोलते हैं स्टेनोग्राफी। तो आपको स्टेनोग्राफी बहुत अच्छे से आनी चाहिए और इसकी ट्रेनिंग ली जाती है। अगर आप डेली एक घंटा कर रहे हैं तो आप इतनी रफ्तार टारगेट कर सकते हैं छह से सात महीनों के अंदर, सिक्स मंथ्स के अंदर आपको अच्छी स्टेनो आ जाएगी। एक दो महीने और प्रैक्टिस करेंगे तो आप इतनी रफ्तार आप बहुत आराम से आप इसमें बना सकते हैं। एक से सवा घंटा आपको डेली प्रैक्टिस करनी रहेगी, ठीक है, आप समझिएगा। अब आगे आते हैं, अभी हम सब बताते हैं। देखिए इसमें अलग अलग है टाइमिंग्स जो है वो हम आपको बता देंगे टाइमिंग्स क्या होते हैं। हिंदी वालों के लिए अलग होती है, इंग्लिश वालों के लिए अलग होती है, ग्रुप सी के लिए अलग होती है, ग्रुप डी के लिए अलग होते हैं। बट मोटा मोटा पचास से साठ मिनट मिलते हैं कि आप जो आपने अपनी डायरी के ऊपर सब लिखा है ना, वो आप कंप्यूटर पे ट्रांसक्राइब करिए, ठीक है। चलिए इतना बात समझ आ गई। फिर इन दोनों के हिसाब से यहां पर यह आता है आपका फाइनल रिजल्ट आता है कि इसमें मोस्टली लोग ना पता है किसमें फेल होते हैं, स्टेनोग्राफी में। क्यों? बहुत कम लोगों को आती होती है ये। क्यों गोल्डन एग्जाम बोला, इसका भी रीजन समझो फिर से। गोल्डन एग्जाम, गोल्डन रूल इसलिए क्योंकि इस पूरे एग्जाम को भरते भारत में सिर्फ चार से पांच लाख बच्चे भरते हैं, जिनमें से स्टेनोग्राफी सिर्फ और सिर्फ एक लाख लोगों को या पचास सत्तर अस्सी हजार लोगों को आती होती है। बाकी लोग सिर्फ इसलिए भर देते हैं क्योंकि इसका जो टीयर वन होता है ना, ये बिल्कुल एसएससी के बाकी एग्जाम्स जैसा होता है, इसलिए लोग इसको भर तो देते हैं, लेकिन इसके बाद या तो वो पेपर देने नहीं जाते, या पेपर देने जाते हैं तो वो टीयर वन क्लियर करके बैठ जाते हैं, क्योंकि स्टेनोग्राफी बहुत ही कम लोगों को आती है, क्योंकि आज के टाइम पे स्टेनोग्राफी ज्यादा पॉपुलर है ही नहीं। तो ये एक हिडन जॉब की तरीके से है, ये एक छुपी हुई नौकरी की तरीके से है कि जिसको एक छोटा सा वर्ग है जिनको स्टेनोग्राफी आती है वही देते हैं। तो यहां पर सिलेक्शन के चांसेस आपके काफी ज्यादा हाई हो जाते हैं अगर आप एक ठीक ठाक समय सीमा लेकर के छह से सात महीने लेकर के करें। तो जो इंटेलिजेंट लोग होते हैं वो क्या करते हैं, वो अपनी पढ़ाई के साथ साथ अगर उनके पास में यंग एज पे है, मतलब नॉर्मली ना इसमें इक्कीस साल से लेकर के चौबीस साल तक के बहुत सारे लोग होते हैं, बहुत सारे, उनके पास समय होता है, तो वो क्या करते हैं साथ में स्टेनोग्राफी भी सीखना शुरू कर देते हैं। एक सवा घंटे का गेम होता है डेली का, और फिर वो इसको पेपर को देते हैं। और साथ में इसकी ट्रेनिंग तो बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर आपने पेपर ही नहीं क्वालिफाई कर पाए तो स्किल का क्या होगा। तो ये दो टेस्ट आपको देने होते हैं और इससे आप क्लियर कर लेते हैं। अब SYLLABUS की बात करते हैं। देखिए इसमें आती है आपकी टीयर वन की बात करें तो सबसे पहले रीजनिंग। देखिए रीजनिंग के दोस्त इसमें पचास क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, फिफ्टी क्वेश्चंस। ये बिल्कुल एसएससी प्रीलिम्स से ऊपर और मेंस या उससे मेंस के लेवल को टच करती हुई रीजनिंग होती है। स्टेनो का पेपर अच्छा आता है, इसका डिफिकल्टी लेवल सही होता है क्योंकि इसमें एक ही पेपर होता है। ध्यान रखना, कोई भी ऐसा पेपर जहां पर टीयर टू नहीं है, टीयर टू का अर्थ है कि जहां पर जैसे होता है ना कि सेम SYLLABUS प्रीलिम्स का है फिर सेम SYLLABUS मेंस का है, तो अगर दो दो चरणों में पेपर नहीं हो रहा है तो हमेशा पहला पेपर डिफिकल्ट ही बनाया जाता है, क्योंकि इसी से सारे एलिमिनेशन होने होते हैं। तो यहां पर क्या है, सिर्फ एक ही पेपर होता है क्योंकि टीयर वन ही होता है, या टीयर टू जैसा कोई सीन नहीं है यहां पर, टीयर टू की जगह आपका स्किल टेस्ट होता है। तो यहां रीजनिंग का जो लेवल है ये मॉडरेट टू डिफिकल्ट होता है।
मॉडरेट टू डिफिकल्ट होता है। और क्योंकि यहां पर आज भी देखो, अब सिर्फ दो ही ऐसे एग्जाम बचे हैं जिसमें कि एसएससी आज भी 200 सवाल पूछ रही है, बाकी सब में उसने कम करके 100 सवाल कर दिए हैं। उसी में से एक आपका स्टेनो एग्जाम भी है। तो रीजनिंग में आपके ना ऑलमोस्ट सारे टाइप कवर करता है और भर भर के कवर कर लेता है, तो आपको अच्छी रीजनिंग आनी चाहिए और बहुत ही इजीली डुएबल है। लेकिन ये ध्यान रखना, ये इसकी तैयारी ना मैक्सिमम मान के चलिए चार महीने में आप कर लीजिएंगे, क्योंकि मैथ्स इसमें नहीं होती है। तो चार महीना मैक्सिमम टाइम होता है जिसमें आप टीयर वन की तैयारी बहुत अच्छे से कर सकते हो। मतलब इतनी कि 200 में से आपके 160 से ऊपर है। हमारे इस बार एसएससी का रिजल्ट आया ना अभी स्टेनो का, हमारे बहुत सारे लर्नर्स के नंबर 165 से ऊपर है। कट ऑफ कितना 147 या 143 गया हुआ है, उनके नंबर 165 से ऊपर है। बहुत सारे लर्नर्स ऐसे हैं। फिर देखो क्वांट्स की बात करते हैं, क्वांट्स तो यहां रहती नहीं है। फिर हम बात करते हैं जनरल अवेयरनेस की। हम यहां अगर हम बात करें तो इसके भी 50 क्वेश्चन होते हैं और ये भी आपका मॉडरेट लेवल के रहते हैं। फिर हम बात करते हैं इंग्लिश की। तो इंग्लिश की अगर बात करेंगे तो इसमें 100 क्वेश्चन होते हैं, 100 क्वेश्चंस होते हैं और डिफिकल्टी लेवल इसका भी मॉडरेट होता है। तो ये आपके पूरे पेपर का लेवल आता है। SYLLABUS की बात करें तो इसमें बिल्कुल जैसा आपका एसएससी सीजीएल का जो SYLLABUS होता है, बिल्कुल वही SYLLABUS आपका यहां पर भी रहता है। यहां पर इंग्लिश में आपके यानी क्लोज टेस्ट हो गए, आरसी हो गए, सेंटेंस अरेंजमेंट हो गए, ये खूब अच्छे से पूछे जाते हैं। तो आइडियली इनकी जब तैयारी करी जाती है ना, तो पता है कैसे करी जाती है, कैसे इसकी तैयारी करते हैं। इसकी तैयारी करने के लिए ना आपको मेन तैयारी ना आपको इंग्लिश में बहुत, आपको कॉम्प्रिहेंशन पार्ट बहुत अच्छा करना होता है। लोगों की यही सी में गलती होती है। लर्नर जब अटेंड करके आते हैं ना हमारे पास, हम पूछते हैं भाई हम फॉर्म भरवाते हैं कितना अटेम्प्ट हुआ, मैं आपको दिखाऊंगा 92 अटेम्प्ट, 94 अटेम्प्ट, 98 अटेम्प्ट, और नंबर कितने आ रहे हैं साहब 70, पैंसठ, 68, क्योंकि गलत बहुत हो जाते हैं। तो आपको ये तीन ही सब्जेक्ट तैयार करने होते हैं, मात्र तीन, और इसमें आपको चार महीने मैक्सिमम टाइम जो लगता है इसको तैयार करने में वो फोर मंथ्स का होता है। चार महीने में आप इन सब्जेक्ट्स को मास्टर कर सकते हैं स्टेनोग्राफी लेवल पे, बहुत अच्छे से आप इसको यहां पर कवर कर सकते हैं। ठीक है, आप समझिएगा। अब देखो यहां तक की बात आपको समझ आ चुकी है, पहले ये बताइए, हाँ ऑल राइट। Now अभी देखिएगा अब क्या करेंगे, इतनी बात हमको समझ आ चुकी है। अब देखिए वैकेंसीज की बात करते हैं। Now what is the vacancies. अब देखिएगा हमारे पास में कितनी वैकेंसीज हैं और क्या होता है इन वैकेंसीज में। देखो ऐसा करते हैं, यहां पर वैकेंसीज यहां पर हर साल डेढ़ से दो हजार वैकेंसीज आती हैं। पंद्रह सौ से लेकर के दो हजार तक में आपको हर साल यहां पर ऑफिसर्स निकलते हैं। ऑफिसर्स का मतलब यहां पर स्टेनोग्राफर निकलते हैं। अगर मैं बात करूंगा कि ग्रेड सी की बात करूं, देखिए ग्रेड सी में मतलब जो हायर जॉब है उसमें वैकेंसीज कम होती हैं और ग्रेड डी में वैकेंसीज ज्यादा होती हैं, लेकिन दोनों को मिला लें तो आपके 1500 से 12, कभी 1200, कभी 1500, कभी 1800, ऐसे करके वैकेंसीज यहां पर रेंज करती हैं। तो बहुत अच्छी जॉब होती है काफी। आप इसमें और प्रिपरेशन जो है, अगर बात करूं स्किल की, देखो दो है, एक आपका दो ही टेस्ट आपको क्लियर करने होते हैं। टीयर वन की जो तैयारी है वो लगभग आपको चार महीने का समय लगता है।
ठीक है, फोर मंथ्स का टाइम लगता है आपको इसको करने में। दूसरी चीज जो होती है वो क्या होती है, वो होता है आपका स्किल टेस्ट। स्किल टेस्ट की अगर मैं बात करूँ तो स्किल टेस्ट कितने टाइम में तैयार हो जाता है? सिक्स टू सेवन मंथ्स। आप अगर मैं बात कर रहा हूँ हंड्रेड वर्ड्स पर मिनट की स्पीड, देखो दो चीजें, ग्रेड डी के लिए आपको जो स्किल टेस्ट की जितनी तैयारी अस्सी वर्ड्स पर मिनट की स्पीड आप छह महीने में ले लेंगे, और उसके बाद में आपको लगभग एक महीना, वन, एक से डेढ़ महीना और लगेगा आपको स्पीड लेने की। कौन सी? आपको लगभग हंड्रेड वर्ड्स पर मिनट की स्पीड पे जाने पे इतना टाइम लगता है। ये वो डेटा है जो अभी तक हमारे लर्नर्स को जो अभी तक लग रहा है उसके ऊपर है। ठीक है, अब बताइएगा यहाँ तक की सारी बात क्लियर हो चुकी है? शाबाश सर, अभी सीखे तो बहुत आराम से सीख सकते हो, बहुत आराम से सीख सकते हैं सर। हम दोनों स्किल दे सकते हैं, 80 की स्पीड पे भी और 100 की स्पीड पे भी आप आराम से दे सकते हैं। डिपेंड करता है आपने चूज क्या किया हुआ है, आपने क्या चीज चूज करी हुई है। ठीक है, अच्छा अब देखो तो यहाँ तक की बात आपको समझ में आ गई है। अभी देखिए आप आराम से छह महीने में, देखिए छह महीने बहुत आराम से स्टेनो सीखा जा सकता है। क्या करिए, कोई भी अच्छी सी कोचिंग ज्वाइन करिए जो स्टेनो सिखाता हो, और कोशिश करिए घर के बिल्कुल पास में हो। और हमारे पास भी बहुत सारी ये रिक्वेस्ट आ रही है कि एक स्टेनो का लैब के ऊपर स्टेनोग्राफी सिखाने के लिए लर्नर्स की, बहुत सारे लर्नर्स स्टेनोग्राफर वाले थे जिन्होंने हमारे टीयर वन, हमने टीयर वन की तो तैयारी कराई बच्चों को, टीयर वन बहुत सारे लर्नर्स का निकल गया, लेकिन अब हम टीयर, हम स्किल टेस्ट की तैयारी कराते नहीं है क्योंकि ऑनलाइन सामने यहाँ पर स्किल टेस्ट की तैयारी नहीं कराई जाती। तो फिर अब वो जा रहे हैं बाहर कहीं पर स्किल टेस्ट और ये सब सीखने के लिए, तो उनका काफी टाइम से डिमांड आ रही है। हो सकता है हम प्लान कर रहे हैं कि हो सकता है शायद अगर सारे समय सारणी बैठ गई तो एक अच्छा स्किल टेस्ट की तैयारी हम स्टेनोग्राफर वाले बैच में, स्टेनोग्राफर में स्किल टेस्ट भी एक अलग से स्किल टेस्ट का बैच भी लेकर के आ जाएँगे, ताकि लर्नर्स को अपने घर से बाहर ना जाना पड़े, वो अपने घर पे ही बैठ करके पूरी तैयारी अपनी कर सकें इसकी। ठीक है, तो ये पूरी कहानी आ गई आपकी इसकी। बहुत अच्छी जॉब है, चालीस से साठ हजार की SALARY है। मुझे लगता है मैंने सारे पॉइंट डिस्कस कर लिए, एक बार जरा चेक कर लूँ और कोई पॉइंट छूटा तो नहीं है। नहीं, सारे ही पॉइंट। हाँ, अब देखो अगर मैं बात करूँ इसको SALARY को, SALARY देखना है यहाँ पर, आप देखो ऑफिशियल SALARY की बात करते हैं यहाँ पर, तो आप देखिए यहाँ यहाँ चालीस हजार रुपए SALARY देखिए, ये आपकी ग्रेड सी की SALARY है, ये ग्रेड डी की, सॉरी ग्रेड डी की SALARY जो है यहाँ चालीस हजार की SALARY आ रही है। और ग्रेड सी की अगर मैं बात करूँ, ये 2022 की SALARY दिखा रहे हैं, 2022 में अगर आप देखोगे तो यहाँ पचास हजार आ रहा है। इसके बाद डीए आपका बढ़ गया है इस समय, प्रेजेंट SALARY जो आती है ये सत्तावन हजार रुपए आती है, फिफ्टी सेवन थाउजेंड रुपीज ये आपकी ग्रेड सी की SALARY आती है। अगर मैं बात करूँ 2024 की तो डीए और बढ़ जाएगा, इसमें डीए बढ़ता रहता है। डीए का मतलब होता है डियरनेस अलाउंस, महँगाई भत्ता। तो महँगाई बढ़ती है तो महँगाई भत्ता भी बढ़ता है। तो यहाँ पर यह आपकी SALARY हो जाती है अप टिल सिक्सटी थाउजेंड। तो आप एक अच्छा खासा एक नंबर्स को देख रहे होते हो जिसको आप ट्वेल्थ पास करके ही आप इसको टारगेट कर सकते हो। इवन कुछ पोस्ट में तो इसमें 4600 ग्रेड पे की भी जॉब है, यानी पैंसठ अड़सठ हजार तक की एक पोस्ट होती है इसमें, जिसमें बाकी सब में तो बयालीस सौ ग्रेड पे होता है। आपका ग्रेड सी में ना एक होता है आपका छियालीस सौ ग्रेड पे की भी एक ऑफर होता है इसमें। यहाँ पर भाई साहब सिक्सटी फाइव थाउजेंड SALARY, पैंसठ हजार रुपए की SALARY ट्वेल्थ पास करते ही आपको ग्रेड सी की जो टॉप पोस्ट होती है उसमें इतनी SALARY मिलती है। तो मतलब ये एक बहुत अच्छी चीज है। हाँ जी, अरे प्लीज स्पैम मत करिए, स्टेनो बेसिक टू एडवांस बात चालू करो हम। जी हाँ, आपकी रिक्वेस्ट, आप सब लोगों की रिक्वेस्ट हमारे पास पहले ही आ चुकी है। कोशिश हमारी है कि हम यहीं पर ही लैब के ऊपर ही एक ऐसा बैच जिसमें कि हम स्टेनोग्राफी लर्नर्स को स्किल टेस्ट के लिए हम पूरा प्रॉपर ट्रेन कर पाए, उस लेवल की स्पीड दिलवा पाए, इसके लिए कोशिश है। ठीक है, अच्छा आप समझिएगा सर स्टेनोग्राफी हिंदी जानना मस्त है क्या? बिल्कुल भी नहीं। बहुत अच्छा सवाल पूछा है सर, स्टेनोग्राफी हम किस भाषा में सीखें? स्टेनोग्राफी हम सर इंग्लिश में सीखें या फिर हम हिंदी में सीखें? देखिए कमीशन क्लियरली कहता है, कमीशन क्लियरली कहता है इस चीज को कमीशन ने अपने नोटिफिकेशन में भी लिखा हुआ है। अगर आप रीड करेंगे, मैं नोटिफिकेशन का पेज नंबर बता दे रहा हूं, मैं नोटिफिकेशन का आपको पेज नंबर बता दे रहा हूं। अगर आप नोटिफिकेशन का पेज नंबर, रुकिएगा मैं आपको पेज नंबर बता देता हूं। देखिए जो भी हम बात करेंगे ना एकदम ऐसी होगी ऑथेंटिक कतई, कि आप खुद से भी ढूँढने जाएँगे ना तो आपको हाँ दिख जाएगा कि यार हाँ यार ये ऐसा ऐसा है। यस, अब आप आएँगे पेज नंबर 19 पे देखिएगा। पेज नंबर 19 कहता है कि वो कैंडिडेट जो स्टेनोग्राफी टेस्ट को हिंदी में लेंगे उनको डिपार्टमेंट में जाने के बाद अंग्रेजी में स्टेनोग्राफी सीखनी पड़ेगी, नहीं तो उनके प्रोबेशन पीरियड को ओवर नहीं किया जाएगा और उन कैंडिडेट्स को हटा दिया जाएगा, उनका अपॉइंटमेंट ही नहीं क्लियर किया जाएगा। समझ गए? अगर आपने हिंदी में, आप हिंदी में एग्जाम तो क्लियर कर सकते हैं, हिंदी में स्टेनोग्राफी लेकर के आप एग्जाम तो क्लियर कर लेंगे, लेकिन नोटिफिकेशन के पेज नंबर 19 पे देखना, इस साल की नोटिफिकेशन के पेज नंबर 19 या आपके जो आपका प्रीलिम्स का जो एग्जाम है ना, इसके नीचे दिया हुआ है, जिसमें आपका टाइपिंग ट्रांसक्रिप्शन टाइम दिया है 50 मिनट पैंसठ मिनट, उसके नीचे लिखा हुआ है पेज नंबर 19 के ऊपर फर्स्ट पैराग्राफ लिखा हुआ है कि अगर आपने हिंदी में एग्जाम क्लियर भी कर लिया स्टेनोग्राफर का, आपको हम अपॉइंटमेंट तो दे देंगे, लेकिन एक साल का प्रोबेशन पीरियड होता है, उसके अंदर अंदर आपको अंग्रेजी की स्टेनोग्राफी सीखनी पड़ेगी उसी स्पीड पर, अन्यथा हम आपका प्रोबेशन पीरियड खत्म नहीं करेंगे। समझे? इसका मतलब आपको अंग्रेजी की समझदारी इसी में है, आपको अंग्रेजी की स्टेनोग्राफी सीखनी तो पड़ेगी बाद में, तो समझदारी इसी में है कि आप पहले से ही अंग्रेजी की स्टेनोग्राफी आप अच्छे से सीख के रखिए। समझ गए आप सब बढ़िया से? तो आपको कभी समस्या नहीं आएगी। क्लियर? बहुत सारे लर्नर्स के साथ में हमने ये समस्याएँ देखी हैं, उनके एरिया में सिर्फ हिंदी की है, इसीलिए उन्होंने रिक्वेस्ट किया हुआ है सर लैब के ऊपर देखिए। हमारा आपसे थोड़ा सा हमें समय दीजिए, हम कोशिश कर रहे हैं कि हम लैब के ऊपर स्टेनोग्राफी जो स्किल ट्रेनिंग होती है इसको भी लेकर के आ पाए। थोड़ा सा महीने भर का समय दीजिए, 15-20 दिन का तो समय दीजिए, ठीक है। चलिए, मुझे उम्मीद है आपने ये सारी बात समझ चुके हैं। अब देखिएगा इसका जो कट ऑफ जाता है वो लगभग कितना, 143। इस बार की अगर हम बात करें तो टीयर वन में आपके, यानी आपको पढ़ाई में बहुत अच्छा होना चाहिए। बहुत अच्छा का मतलब देखिए चार महीने की ट्रेनिंग के ऊपर आप ये निपट जाते हो आराम से। एसएससी सीजीएल का कितना जाता है वन फोर, अब इस बार तो 150 चला गया था, 200 में से 150 गया था एसएससी सीजीएल का। इसका कितना जाए, इसका कितना गया, इसका 143 गया, यूआर का बात कर रहे हैं, इसका 143 गया है। तो आपका जो कट ऑफ जाता है वो इसी 143 से 145 की रेंज में जाता है आउट ऑफ 200, जिसकी तैयारी है बहुत आराम से बहुत आराम से आप इसकी तैयारी जो है, आप वन आप टारगेट ये करो कि डेढ़ सौ के ऊपर मुझे नंबर हमेशा लेके आने अपने हर मॉक टेस्ट में, तो इसकी तैयारी बहुत आराम से आप कर सकते हैं। चार महीने के अंदर अंदर इतना स्कोर आपका बन जाएगा आराम से, क्योंकि मैथ्स इसमें आती नहीं, ये इसका सबसे बड़ा फायदा है इसमें। ठीक है, मुझे उम्मीद है सारी बात आपको क्लियर हो चुकी है। फिर भी कोई डाउट रह जाए तो जरूर बताइएगा। अब इसकी तैयारी कैसे शुरू करें, जो भी लर्नर शुरू करना चाहते हैं इसकी तैयारी आज से। देखिए, अगर आपके ये अभी इसके पेपर में लगभग छह महीने बाकी हैं, छह से सात महीने बाकी हैं इसके स्टेनोग्राफर का 2024 होने में। आप कैलेंडर देखिएगा जरा, SSC STENO का पेपर जो 2024 का है, एग्जैक्ट डेट देख लेते हैं। एग्जैक्ट डेट अगर हम देखा जाए तो यहां पर अगस्त 2024 से होगा, आपके फॉर्म फिलिंग होगी अगस्त 2024 से, और इसके बाद में इसका जो पेपर होगा वो नवंबर 2024 में होगा। लो जी, देखो बहुत गोल्डन टाइम है यार, बारहवीं पास वाले बच्चों के लिए स्पेशली कह रहा हूं, जो ऐसे जो <coughs> सॉरी जो ग्रेजुएशन दे चुके हैं उन वो लोग तो सीजीएल पे फोकस है, सीजीएल आईबी बहुत अच्छी चीज है क्योंकि उनके लिए वो एग्जाम है। आप लोग जो हो ना, आपको जो बारहवीं पास वाले उनके लिए स्पेशल चीज बताता हूं, जो ट्वेल्थ पास हो ना, आप लोगों के लिए दो एग्जाम ना बहुत प्यारे एग्जाम होते हैं। एक होता है सीएचएसएल, ठीक है, इसको आप इसमें जो SALARY होती है, आप स्टेनो के जो ग्रेड डी ऑफिसर होता है ना, जो ग्रेड सी स्टेनोग्राफर होता है, उसके बराबर इसकी SALARY होती है। और दूसरा होता है आपका स्टेनो। तो आपको इनकी तैयारी, आप एक की तैयारी करोगे दूसरे की अपने आप हो जाएगी। सीएचएसएल में मैथ्स एक्स्ट्रा आती है, तो जिनकी मैथ्स सही होती है वो सीएचएसएल को भी ऑप्ट करते हैं, क्योंकि बाकी चीजें तो सेम होती हैं दोनों में ही। बाकी तीन सेक्शन जो होते हैं, जनरल अवेयरनेस हो गया, आपका रीजनिंग हो गया, आपका इंग्लिश हो गया, वो तो सेम होते हैं दोनों में। सीएचएसएल में मैथ्स भी आ जाती है। अच्छा, तो इनकी तैयारी के लिए देखिए इसका पेपर जो होगा वो होगा नवंबर 2024 में। बहुत अच्छा खासा समय है आपके पास में, आप सभी लोग इसकी तैयारी में अच्छे से जुट जाइए। हमारे साथ आप पूरी तैयारी कर सकते हैं। जो SSC LAB हमारी एप्लीकेशन है, लैब लैब आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए या तो प्ले स्टोर से, या फिर आप इसको डाउनलोड कर लो कहां से, आप इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर दो, या वेबसाइट है हमारी लर्न ऑन लैब, वेबसाइट का एड्रेस लिख दे रहा हूं, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिखा रहेगा लर्न ऑन लैब, ये हमारी वेबसाइट है learn on lab dot com. आप इसके ऊपर जाकर के स्टेनोग्राफर मैं अभी आपको दिखा भी देता हूं। देखो ये स्टेनोग्राफर का कंप्लीट बैच है। हम इसमें टारगेट कर रहे हैं 2024 का एग्जाम हम टारगेट कर रहे हैं, जिसमें कि तीनों सब्जेक्ट, आपका रीजनिंग हो गया, आपका जनरल अवेयरनेस हो गया, आपका इंग्लिश हो गया, पूरा पूरा। और टारगेट है इसमें कि लोगों के नंबर ना 175 प्लस आने चाहिए, क्योंकि हम यहां पर देखो जब हम प्रिपरेशन करेंगे ना तो हम सिर्फ ग्रेड सी टारगेट करेंगे, हम ग्रेड डी टारगेट नहीं करेंगे, क्योंकि अगर हम ग्रेड सी, क्योंकि ग्रेड सी सबसे हाईएस्ट पोस्ट होती है, अगर हम ग्रेड सी टारगेट करेंगे तो ग्रेड डी तो हमें वैसे भी मिल ही जाएगा, क्योंकि ग्रेड डी का कट ऑफ भी कम जाता है, काफी कम जाता है उससे, ग्रेड डी में स्पीड भी कम चाहिए होती है। हमारा पूरा फोकस रहेगा ग्रेड सी टारगेट करने में। अगर ग्रेड सी की प्रिपरेशन कर रहे हैं और ग्रेड सी के लिए हम बिल्कुल एकदम पूरे स्ट्रॉन्ग तरीके से अगर हमने अपनी तैयारी कर ली तो ग्रेड डी तो हम वैसे ही जीत गए। वही वाली बात है यार, अगर मैं 100 मीटर रेस की तैयारी करूं कि मुझे 100 मीटर रेस मुझे दस सेकंड में खत्म करनी है तो 50 मीटर रेस अगर मुझे छह सेकंड में कवर करनी है तो वो तो मैं वैसे ही जीत जाऊंगा। मैं तैयारी हमेशा उस चीज की करूंगा जो मेरा टॉप नॉच है, हम उसी के लिए, मतलब उसी के लिए पूरी तैयारी हम करेंगे। तो ये चीज है। तो यहां पर हमारा फोकस रहता है ग्रेड सी को लेकर के। ऑलराइट, ये आपकी स्टेनोग्राफर क्लासेस है। यहां तक की बात सबको समझ आ गई है। अब आप इसको वेबसाइट से कैसे ज्वाइन करोगे ये भी हम आपको दिखा देते हैं। लर्न ऑन लैब वेबसाइट पे आप जाओगे, ये देखिएगा, एसएससी एग्जाम सेलेक्ट करा, हम यहां <coughs> हम यहां कोर्सेस पे आएंगे। कोर्सेस पे आने के बाद आप इसको देखोगे, ये है हमारा SSC STENO 2024। तो ये आपका नवंबर 2024 में एग्जाम होगा। ये आप इस पर्टिकुलर बैच को आप ज्वाइन करोगे और यहां पर पूरी तैयारी हमारी टॉपिक वाइज बेसिक से लेकर के एकदम जीरो लेवल से शुरुआत होकर के एंड तक। आपने कभी हिस्ट्री ज्योग्राफी ना पढ़ी हो चलेगा, आपकी इंग्लिश बहुत बेकार हो चलेगा, ग्रामर बहुत बेकार हो चलेगा, कोई फर्क नहीं पड़ता। बस आपको आप जीरो लेवल से जो भी चीजें हम शुरू करेंगे ना, इसमें जीरो लेवल से ही करते हैं। जीरो लेवल से इसमें हम चीजों की शुरुआत करते हैं और वहीं से आपको इसको ज्वाइन करके आगे बढ़ना है। इसके जो पेपर्स हैं आपको हमारी वेबसाइट पर ही मिल जाएंगे। जो प्रीवियस ईयर पेपर है ना, आप यहां पर आओगे, देखो आप यहां पर आओगे ना, आपको यहां पर आओगे, आप फ्री कोर्सेज में आओगे ना, फ्री कोर्सेज में आपको मैगजीन्स मिल जाएंगी, जरूर से जाना देखना जाकर के। SYLLABUS में आपको यहां पर, SYLLABUS में आपको यहां पर स्टेनोग्राफर का जो SYLLABUS होता है वो आपको मिल जाएगा यहां पर। <clears throat> इसमें फ्री टेस्ट होते हैं हमारे स्टेनोग्राफर के, फ्री टेस्ट भी मिल जाएंगे आपको। ये सारी चीजें आपको यहां पर मिल जाएंगी। और जो कंप्लीट कोर्सेज आपको तैयारी जो आप हमारे साथ करेंगे वो तैयारी आप यहां से करेंगे। बोलिए, यहां तक की बात पूरी समझ आ गई अच्छे से? ऑल राइट, ठीक है, चलिए, ओके जी, ओके जी, ओके सर। शॉर्ट हैंड की प्रॉब्लम सॉल्व करा दो यार, ये तो मेरे लिए भी शॉर्ट हैंड की प्रॉब्लम जो है वो तो हम आपकी सही कराते हैं। मुझे समय दे दीजिए, थोड़ा सा दीजिए। हम शॉर्ट हैंड की जो आपको जो स्किल टेस्ट की प्रॉब्लम है ना, जो लोगों को घर के बाहर जाकर के अलग अलग कोचिंग सेंटर ज्वाइन करके करना पड़ रहा है, या उनके उनके एरिया में सिर्फ हिंदी की प्रॉब्लम, सिर्फ हिंदी की शॉर्ट हैंड अवेलेबल है, ये तो हमने भी सुना है। हम इसके लिए थोड़ा सा समय दीजिए, देखते हैं कुछ इसके लिए, ठीक है। हाँ सर, स्किल करवा दीजिए, स्किल करवा दीजिए sir. Steno basic, steno falcon, steno basic to advance batch ये वाला है, आप इसको प्रेफर, आप इसको करोगे, ठीक। चलो गाइस, पूजा आपने कोई कोर्स परचेस किया था, बाय मिस्टेक दूसरा हो गया, कोई बात नहीं पूजा, कल वर्किंग है, कल मंडे है ना, तो आप वहां पर डालना हो जाएगा, ठीक है। चलिए, ऑल गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सर मैंने स्टेनो सीख लिया, इस बार टीयर वन नहीं निकला, don't worry, don't worry बड़ी, अभी आपका टीयर वन 175 नंबर के ऊपर टारगेट करो, आप सिर्फ स्टेनो की प्रैक्टिस करो, बाकी तैयारी हमारे ऊपर छोड़ दो, ठीक है। आप सिर्फ और सिर्फ स्टेनो को प्रैक्टिस करने में अपना दिमाग लगाओ, पूरा टीयर वन हमारे ऊपर छोड़ दो। हम जो यहां पर तैयारी करा रहे हैं ना, टीयर वन में 175 से ऊपर नंबर आपके आएंगे। आप बस क्लास मत मिस करिएगा, कोई टेस्ट मत मिस करिएगा, कोई इवेंट जो यहां पर हो रहा हो वो मिस मत करिएगा, आपके 175 से ऊपर नंबर आएंगे, ये हम आपसे कहते हैं। बस आप ध्यान रखिएगा, जो बातें इसमें पढ़ाई जाएं, जैसा बताया जाए, जो नोट्स दिए जाएं, जो टेस्ट आपको दिए जाएं, डेली टेस्ट होते हैं, daily test, weekly test, monthly test, एक भी टेस्ट नहीं छोड़ने का है आपको, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है जी।
क्लियर है गाइस? चलिए ऑल द बेस्ट, बहुत बढ़िया। SALARY कितनी रहती है ऑलरेडी बता दिया, यहां SALARY आपकी चालीस हजार से साठ हजार तक आपकी SALARY रहती है। ओके जी, चलो अब बाय करेंगे, टाटा, टेक केयर। और फिर सुनना, ये जो आपको और भी जो जानकारी चाहिए हो ना, देखो ये हमारा व्हाट्सएप सपोर्ट नंबर है, यहां पर देखो ये हमारा व्हाट्सएप सपोर्ट नंबर है, यहां पर ये हमारा व्हाट्सएप सपोर्ट नंबर है, आप इसके ऊपर जाओगे और यहां पे आप कॉल और व्हाट्सएप दोनों कर सकते हो। हमारी एप्लीकेशन का नाम है लैब, एल ए बी लैब, ठीक है, एल ए बी लैब हमारी एप्लीकेशन का नाम है। आप इसको डाउनलोड करोगे, वहां पर भी आपको एप्लीकेशन में भी सब मिल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया हुआ है, आप वहां से भी कर सकते हो। ठीक, क्लियर है जी। क्लासेस कब से शुरू है? सिक्स्थ और छह, अभी आपके इस वेडनेसडे से शुरू है ऑनवर्ड्स क्लासेस शुरू होती रहती है। जैसे अभी जो नया वाला है इसका अभी आपका दस, सात आठ दस तारीख से है, क्लासेस शुरू होती रहती है। मतलब जब भी आपको, जैसे आप अगर अभी तुरंत ज्वाइन कर रहे हैं तो आपका I guess Thursday वर्सडे से नई क्लासेस आएंगी। आप जिस भी टाइम ज्वाइन कर रहे हो ना, एक बार सपोर्ट से पूछ लेना, वो आपको समझा देंगे। जो लोग अभी कर रहे हैं उनके लिए तो मैं बता दे रहा हूँ, इसी वीक से ही शुरू हो, जो हमारा ये वीक है ना, तो वेडनेसडे थर्सडे से न्यू क्लासेस शुरू है। ठीक है जी, चलो ऑल द बेस्ट. सर अगर इंग्लिश शॉर्ट हैंड सीखी है तो हिंदी भी सीखनी, बिल्कुल मत सीखना, सिर्फ एक ही शॉर्ट हैंड चाहिए। नहीं, आपको सिर्फ इंग्लिश की शॉर्ट हैंड शॉर्ट हैंड चाहिए बस, दो भाषाओं की शॉर्ट हैंड यहां पर नहीं चाहिए होती है। ऑलराइट सर, बता दीजिए ना प्लीज, 2023 का किए हैं परचेज, उससे हो जाएगा ना? अगर मांडवी आपने ऑलरेडी करा हुआ है तो सफिशिएंट है। हाँ, अगर आपका वो बैच में लाइव क्लासेस ओवर हो चुकी हैं पूरी, तो मेरा सजेशन है हमेशा एक बैच को लाइव जरूर ज्वाइन करके रखो। उससे क्या होता है, आपने जब ज्वाइन किया होगा आपने देखा होगा कि एक बहुत अच्छा स्टडी स्केड्यूल बना रहता है, एक पूरा एनवायरनमेंट बना रहता है, उसके लिए बहुत फायदेमंद रहता है। एक हमारे पास एक स्केड्यूल होता है कि हाँ आज हमें चार घंटे पढ़ना है, आज हमें क्लासरूम एनवायरनमेंट है, मेरे साथ के कई सारे लोग आ रहे हैं, वो उसी टाइम सब लोग बैठ रहे हैं, सब लोग उसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, सब लोग एक साथ टेस्ट दे रहे हैं, सबके रिजल्ट आ रहे हैं, रैंक आ रही, उससे एक स्टडी का तारतम्य बना रहता है। ठीक है, चलो ठीक है, so thank you guys, bye, take care. और जो भी डाउट इसके अलावा है आप लोग नीचे डिस्क्रिप्शन में रख दीजिएगा, हम उसकी जरूर से सहायता करेंगे आपकी। ठीक है, thank you people, thank you so much. और उम्मीद करते हैं हमने आपके सारे डाउट जो हैं वो।